तो आप लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि Arduino, ESP या फिर उससे related किसी भी development board को program करते हैं या फिर करने के लिए सोच रहे हैं जितने भी सारे development board हैं उनको हम लोग दो type से program करते हैं सबसे पहला कि अगर आप लोगों के पास computer है या फिर laptop है तो आप लोग उसकी help से बहुत ही जादा आसानी से आप लोग program कर सकते हैं और दूसरा ये है कि जिनके पास laptop या फिर computer नहीं है तो वो लोग अपने smartphone से ही इन सारे development board को program करना चाहते हैं तो अब ऐसे में हमारे पास ए अभी अभी start ही किया है आप लोगों ने इन सारे board को program करना तो ये जो Arduino Droid application है इसको use करना थोड़ा सा आप लोगों के लिए मुश्किल हो सकता है तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को इस Arduino Droid को कैसे ही आप लोग use करेंगे इसको कैसे समझेंगे इसके अंदर क्या-क् flexibility provide किया गया है इस application के अंदर सब कुछ discuss करेंगे अगर आप लोग इस वीडियो को start से लेकर end तक देखते हैं तो आप लोग इस application को master कर लेंगे और उसके बाद आप लोगों को इस application को access करने में या use करने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है ये मेरी guarantee है और अगर फिर दिक्कत आती है तो comment box खुला हुआ है या फिर आप लोग मेरे Instagram पर आकर वहां से मुझे DM कर सकते हैं मैं आप लोगों की problem का solution जल से जल देने की कोशिश करता हूं तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूं कि आप लोग इस application को कहां से और कैसे download करेंगे अब कैसे download करेंगे इसलिए मैंने यहाँ पर इस word को use किया है क्योंकि आप लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास latest smartphone है अब latest कहने का मतलब Android 13 या फिर उससे उपर का Android version वाला phone है तो उन सारे phones में आप लोगों को Arduino Droid application डाउनलोड करने में दिक्कत आ रही है तो सबसे पहले आप अगर आप लोगों को इसको डाउनलोड कर लेक्टोर पर जाना है और उसके ऊपर एक digital video बना रहा है उस video का link आप लोगों को नीचे description में और उपर यहां पर आई बटन में मिल जाएगा आप लोग कहीं से भी जाकर उस video को देख सकते हैं और आप लोग अपने smartphone में बहुत ह असानी से इस application को download कर सकते हैं और download करने के बाद इसको आप लोगों को open करना है open करने के बाद अगर आप लोगों ने पहली बार इसको download किया है तो कुछ steps को यहां से follow करने है और इसके बाद यहां से done कर देना है थोड़ा से इस application को कुछ-कुछ phones में loading उने में time लगता है तो इसके लिए आप लोग wait कर सकते हैं, और जैसे ही application open हो जाएगा, तो यहां से आप लोग देख सकते हैं, इसका interface कुछ इस टाइप का होता है, तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, top left corner से, यानि कि application का नाम है, और उसके नीचे आप लोगो को sketch का नाम देखने को मिलता है, जो कि by default sketch underscore, जो भी date पर आप लोग इसको create कर रहे हैं, वो ही sketch यहां पर उसका नाम आता है, आप लोग इसके title को चाहें, तो बात में जाकर उसको change भी कर सकते हैं, कैसे करेंगे, इसको हम लोग आगे देखेंगे, अब उसके bugle में आप लोग देख सकते हैं, save का option है, किसी भी code को आप लोग चाहें, बीना compile किये हुए, यहां से इसको save कर सकते हैं, अब बीना compile किये हुए save करने का मतलब, अगर आप लोग किसी code को अब खुद से लिख रहे हैं, तो इस case में हमें बहुत सारे errors देखने के मिलते हैं, उन सारे errors में कुछ ऐसे होते हैं, जो कि suddenly fix हो जाते हैं, बहुत सी जादा आसानी से, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं, जिनके उपर हमें काम करने की जरूरत होती है, तो ऐसे case compile भी नहीं होते हैं, इसको हम लोगों को save भी करना है, तो इसके लिए हम लोगों को यहां एक save का option दिया गया है, कि बिना compile किये हुए हम लोग इसको save कर सकते हैं, उसके बगल में है compilation का option, किसी भी code को हम यहां से compile कर सकते हैं, अब compile क्या होता है, इसके बारे में भी आप लोगों के मन में एक question जरूर आएगा, तो अभी आप लोग beginners हैं, तो आप लोग सिर्फ इतन हो गया, या कोई और सा भी board हो गया, तो उसको हम लोग यहां से upload करते हैं, उसके just bugle में serial monitor है, अगर आप लोगों के experience थोड़ा सा भी पुराना हो चुका है, इस field में, तो आप लोगों को पता होगा, एक serial monitor होता है, जहां से हम लोग किसी भी output को हम लोग text के format में ले सकते है लेकिन अब बात करते हैं उसके आगे के बारे में, तो उसके आगे आप लोग नीचे देखेंगे, तो सबसे पहला option है navigator और उसके बगल में है editor, तो सबसे पहले में बात करता हूँ, यह navigator होता क्या है, जैसे कि मैंने यहां पर किसी code को open किया, तो इस code में बहुत सारे variables है बहुत सारे functions है, variables और functions क्या होते हैं, अगर आप लोगों को यह नहीं पता है, तो मैंने इसके उपर, ordino programming series के उपर एक बहुत ही detail में वीडियो बना रखा है, आप लोग अगर चाहें, वो series को देखकर, खुद से ordino programming करना सीख सकते हैं, उसका playlist मेरे channel पर आप लोगों को दे solution यहाँ पर ordino drive ने दिया है, navigator के रूप में, जैसे ही हम लोग इसके अंदर जांगे, यहाँ पर कुछ functions और कुछ variables आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि constant int, red pin, green pin, blue pin, int, bluetooth value हो गया, या फिर कुछ functions को देखे हम लोग तो set color हो गया, callback हो गया, अगर हम लोगों इन सारे functions या फिर इन में से किसी भी variable के अंदर जाना है, तो हमें यहाँ पर simply से इस पर tap करना है, और यहाँ से हम लोग उस जगे पर पहुंच जाएंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पर green पर tap किया था, green pin पर, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जो cursor है, वो green pin के पास set हो च सकते हैं, या फिर जो already आप लोग कहीं से code को download करते हैं, उसमें आप लोग modification कर सकते हैं, जैसे modification का मतलब कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, red pin हो गया, green pin हो गया, blue pin हो गया, यह basically code यह है guys कि आप लोग ESP32 बे RGB light यूज कर सकते हैं, यानि कि मैं simple में कहूं, तो आप लो 26 है, तो आप लोग इसको 28 कर सकते हैं, 27 है तो 25 कर सकते हैं, ऐसे आप लोग modification इसके अंदर कर सकते हैं, अब यहाँ पर हम लोग ने अपने code को edit करना और navigate करना सीख लिया, अब उसके नीचे आएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, diagnostics, output और arrow की है, औ और उसके बाद है keyboard का symbol, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, diagnostics के बारे में, अगर आप लोग खुद से code लिख रहे हैं, या फिर code को आप लोग यहाँ पर paste करेंगे, तो अगर उस code में कुछ भी गरबरी होगी, तो आप लोगों को यहाँ पर message में देखने को मिल जाएगा, ज जैसे कि line number 7 हो गया, आप लोग यहाँ से directly line number 7 पर आप लोग जम्प कर सकते हैं, तो आप लोग यहाँ से पता लगा सकते हैं कि आखिर इसमें problem क्या है, अब इसी तरीके से output है, आप लोगों को output screen पर, compilation status, uploading status, और अगर आपके code में कोई भी compilation के दौरान error हुआ है, तो वो आ अगर आप लोगों की code में कुछ भी गरबर है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर इस code को थोड़ा सा modify करता हूँ, जैसे कि मैं इस semi colon को यहाँ से remove कर देता हूँ, अब मैं इसको compile करने की कोशिश करता हूँ, तो यहाँ पर compilation error है, यहाँ पर message कर सकते हैं, तो इसका inbuilt keyboard कुछ इस type से दिखता है, तो इसमें आप लोगों को सारे symbols एक ही screen पर देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इसका keyboard जो है यह बहुत ही जादा boring है, और मुझे ऐसा नहीं लगता है कि आप लोगों में से कोई एक भी बंदा इस keyboard से used to होगा, तो हम इन सब को हम लोग one by one समझते हैं, तो सबसे पहले sketch पर जाते हैं, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे, तो इसके अंदर भी बहुत सारे options हम लोगों को देखने को मिलते हैं, सबसे पहला है new, अगर आप लोगों को किसी दूसरे code को open करना है, या फिर दूसरे page को open करना है, जहां आप लोगों को एक नए files को यानि की नए code को लिखना है, नए project को start करना है, तो आप लोग new पर जाकर click कर सकते हैं, और यहां से आप लोग नए code को open कर सकते हैं, और second number पर है open from, अब यहां पर open from का मतलब क्या है guys, कि आप लोगों की file manager के अंदर, यानि की phone में कहीं पर भी code आप लोगों ने download किया है internet से, तो उसको आप लोग यहां से open कर सकते हैं, अब इसके अंदर हम लोग जाएंगे, तो recent है, device है, dropbox है, google drive है, तो recent मतलब कि आप लोग recent के अंदर जाएंगे, तो यहां पर कुछ 5 codes आप लोगों को देखने को मिलते हैं, अगर आप लोग device से open कर जाते हैं, जैसे कि file manager से, तो आप लोग यहां से device पर click करके, आप लोग अपने file manager से open कर सकते हैं, जैसे आप लोग इस पर click करेंगे, ऊपर में आप लोगों को एक arrow का option दिखेगा, आप लोगों को इस पर click करना है, और एक बार फिर से आप लोगों को इस पर click करना है, और click करने के बाद आप लोग अपने file manager में पहुंच जाएंगे यहां पर आप लोगों को जितना सारा folders है वह आप लोगों को यहां पर visible हो जाएगा और जहां पर भी आप लोगों ने अपने code को save करके रखा है वहां पर आप लोग जाकर उस code को open कर सकते हैं जैसे कि मेरे पास यहाँ पर मैंने एक folder पर नाकर रखा 8x8x8 LED Cube इसको मैं यहाँ से open करता हूँ open करने के बाद आप लोगों को एक option देखने को मिलेगा .inoe तो हम लोग इस पर click करेंगे और click करके यहाँ से open कर सकते हैं इसी तरीके से हम लोग जितने भी code को अपने file manager के अंदर save करके रखना चाते हैं वो हम लोग यहाँ से कर सकते हैं तो काईज यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि मेरा code यहाँ पर open हो चुका है लेकिन एक चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप लोग जिस भी folder में आप लोग किसी एक code को रख रहे हैं तो उस folder के अंदर दूसरे code को नहीं रखना है आगे चल कर आप लोग उसको open करेंगे तो आप लोगों को परिशानी होगी और आप लोगों के code में compilation error देखने को मिलेगा तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है जिस आप लोग एक folder के अंदर एक ही Arduino code को रखें तो code को open करने की बात हो गई हम लोग कहां कहां से code को open कर सकते हैं हर्ड है Dropbox, Google Drive ये सारे जगह से हम लोग code को open कर सकते हैं अब जो तीसरा option है वो है save यहाँ पर जो आप लोग एक option देख रहे हैं बाहर में home screen पर वो ही आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है तो इससे अच्छा कि आप लोग setting के अंदर जाए तो इससे अच्छा कि आप लोगों को shortcut यहीं पर दे दिया गया है तो आप लोग save as 2 में जाके device, dropbox, google drive में आप लोग save कर सकते हैं जैसे कि device में save करते हैं तो यहाँ से आप लोग एक option देखने है pencil का icon का आप लोग इस पर click करेंगे और click करने के बाद अपने file का नाम देख यहाँ से आप लोग इसको save कर सकते हैं अब जो 5th option है pre-compiled, save pre-compiled तो अब यह बाला option क्या कहता है आप लोगों में से काफी सारे लोग मुझे comment में आकर यह बोलते हैं कि भाई मैं अपने smartphone से hex file को कैसे upload करूँ अपने किसी भी board में जैसे कि Arduino board हो गया या फिर ESP board हो गया basically इस option की help से जिस भी code को hex file में convert करना चाते हैं उसके लिए कुछ simple steps होते हैं जैसे कि एक example से मैं आप लोगों को यहाँ पर समझा रहा हूँ मैं यहाँ पर example ले रहा हूँ basic blink sketch का अब sketch open करने के लिए मैं यहाँ पर जाऊँगा example और यहाँ से basic में जाकर मैं blink को select करता हूँ अब मुझे इस वाले code का अगर hex file को बनाना है तो सबसे पहले मुझे इसको compile करना पड़ेगा तो compile करने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर compile start करता हूँ तो कैस्ट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं तो फिर आप लोगों को यहाँ पर folder create करने का option दिया गया है आप लोग simply सग यहाँ पर folder create कर सकते हैं इस वाले option से और अगर directly आप लोग यहाँ पर save करना चाते हैं तो फिर यहाँ पर जो okay solchen है इस पर आप लोग जो प्रेस करेंगे और प्रेस करने के आपकी hex file है जो कि कोई भी देख कर समझ सकता है कि अगर हम लोग इस पर क्लिक करेंगे तो इसका action क्या हो का? अगर आप लोगों को Arduino के किसी ऐसे code को open करना है जो कि पहले से आप लोगों के लिए हैं जैसे कि blink हो गया, fade हो गया या और भी बहुत सारे code हैं तो वो सारे आप लोगों को options यहां पर देखने को मिलते हैं, example वाले option के अंदर, जैसे ही आप लोगों को बहुत सारे options देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि basic हो गया, basic के अंदर हम लोगों को basic code देखने के लिए मिलते हैं, digital हो गया, analog हो गया, communication हो गया, control हो गया, अगर आ नए सब्सक्राइब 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 Capacity Sensor हो गया, Bridge हो गया यह सारे आप लोगों को code पहले से देखने को मिलते हैं जैसे कि Wi-Fi हो गया अगर आप लोगों को अपने project में Wi-Fi से related कोई काम करना है आप लोग Wi-Fi से related कोई project पर काम कर रहे हैं तो आप लोगों को यहां से simply सा जाना है यह सारे आप लोगों को पहले से एक code देखने को मिल गए यह सारे अगर आप लोगों को समझ में आते हैं बेजी जैक आप लोग इसको यूज कर सकते हैं आप लोगों को ज़्यादा time नहीं लगेगा समझने में तो यह सारे आप लोगों को जो library example होते हैं वो देखने को मिल जाते हैं sketch वाले options के अंदर तो अभी हम लोग ने देखा कि sketch वाले options के अंदर हमें क्या क्या settings देखने के लिए मिलते हैं क्या क्या options हमें देखने को मिलते हैं अब बात करते हैं हम लोग की files के अंदर हमें क्या देखने को मिलते हैं अब इसके नाम सही समझ में आ रहा है file जैसे कि हम लोग इस पर click करेंगे click करके अंदर जाएंगे तो files को create करने का एक option होता है जैसे की new तो यह वाले option को मैं यहाँ पर अभी skip कर रहा हूँ क्योंकि guys आगे जरूरत बढ़ी फिर आप लोगों को समझना है तो फिर आप लोग मुझे comment में जरूर बताना है या फिर instagram पर आकर मुझे बताना है इसके उपर एक dedicated video बना दूँगा तो इसके अंदर basically तीन option हमें देखने को मिलते हैं new rename remove file का यह option है लेकिन इसको हम लोग अभी समझ के अंदर जैसे ही आप लोग ने इसके अंदर कोई code को open करके रखा है तो आप लोग इसके अंदर कुछ search करना चाते हैं कुछ keyword को आप लोग यहां से इसको search कर सकते हैं या फिर आप लोग ने किसी action को ले लिया जिसको आप लोग undo करना चाते हैं वो चीज आप लोग यहां जो कि आप लोगों को अप्र देखने को मिलते हैं और फून से नेक करने के बाद आप टोग 3DOT के अंदर जाने के बाद यहां से आप लोगों को एक्षन के अंदर जाना है action के अंदर upload वाले section में जाएंगे और यहाँ पर upload pre-compiled एक option आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है आप लोगों को इस पर tap करना है tap करने के बाद आप लोगों ने जो file बनाया था blink.cpp.b आपको यहाँ से select करना है और यहाँ से ok कर देना है तो उमीद है कि आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि यह चीज़े कैसे काम करती और बढ़ते हैं Arduino Droid के 5th setting के तरफ यानि की setting अब इस option के अंदर हमें साड़ा माल मसाला देखने को मिलता है setting के अंदर जाएंगे board type हम लोग board को select कर सकते हैं या फिर app setting हो गया app की settings को हम लोग यहाँ से change कर सकते हैं तो सबसे पहले board type के अंदर जाएंगे और यहाँ से हमें 4 types के board देखने को मिलते हैं जैसे कि Arduino, Digistum, ESP32, ESP8266 Arduino board को select करना है आप लोगों को यहाँ से इसके अंदर जाना है या फिर अगर ESP8266 को program करना है तो उसके लिए options आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे तो basically board type में आप लोगों को 4 board types देखने को मिलते हैं अब बात करते हैं इस settings के अंदर app setting में और यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे options देखने को मिलते हैं जैसे की color theme अगर आप लोगों को इसके theme को change करना है इसके आप लोगों को subscription लेने पड़ेंगे तो इसके लिए अगर आप लोग interested हैं तो आप लोग इनके Google Play Store से जाकर इसको purchase कर सकते हैं इसी तरीके से अगर आप लोग font family को change करना चाते हैं यहां से आप लोगों को और भी बहुत सारे settings को आप लोगों को ऐसा ही चोड़ देना है यह सारे advanced setting है जिसको मैं आप लोगों को आगे वाली वीडियो में बताऊंगा कि यह सारे settings क्या कहते हैं इनका क्या काम है तो app setting की तो बात हो गई अब हम लोग बात करते हैं libraries के बारे में तो libraries के अंदर हमें दो options देखने को मिलते हैं अगर आपको library को अपने IDE के अंदर install करना है तो एक है manage library आप लोग इस पर click करेंगे तो यहां से directly आप लोग libraries को कुछ-कुछ libraries को download कर सकते हैं जैसे कि installed में आप लोग देख सकते हैं यह सारे libraries को मैंने यहां पर install करके रखा है और अगर आप लोग इसके अंदर से ही libraries को download करना चाते हैं तो उपर में एक option देखने को नहीं लेगा available का आप लोग इस पर जाएंगे और थोड़ा सा आप लोगों को इंतेजार करना है और इंतेजार करने के बाद आपको यहां पर search का option है आप लोग किसी भी library को search कर सकते हैं जैसे कि मैंने यहां पर liquid search किया liquid crystal.h library है और liquid इस keyword से related जितने भी libraries यहां पर option है आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं यहां से जो भी आप लोगों को जरूरत हो जिसकी भी आप लोगों को need है आप लोग यहां से इसको install कर सकते हैं लेकिन जादातर case में आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे वो सारे option जिसको कि आप लोग खोजना चाह रहे हैं या फिर download करना चाह रहे हैं इस वज़े से हम लोग Google से GitHub से या फिर किसी other third party website से अपने जरूरत के libraries को download करते हैं अगर आप लोगों को ये जानना है कि libraries को कैसे download करते हैं तो आप लोग मुझे comment में जरूर बताना मैं उसके उपर भी वीडियो जल्द से जल्द बना दूँगा अभी बात करते हैं libraries के अंदर दूसरे option के बारे में तो यहाँ पर दूसरा option है add zip library तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोग Google से libraries को download कर सकते हैं तो download करने के बाद उसको हमें install भी करना पड़ता है तो install करने के लिए add.zip library में जाएंगे यहाँ से आप लोग redirect हो जाएंगे अपने file manager के अंदर तो यहाँ से आप लोगों का zip file है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आप लोगों को देखना है आप लोगों ने जिस भी library को अभी download किया है वो यहाँ पर कहां पर show हो रहा है उसको simply सा आपको अपने phone में install कर लेना है simply सा click करेंगे click करने के बाद यहाँ से आप लोगों को एक option आएगा आप लोगों को यहाँ पर okay कर देना है बस इतना करना है और आप लोगों को लाइबरेरी इंस्टॉल हो जाएगा तो यहाँ तक तो बात होई libraries की अब बात करते हैं misc purchase और help के बारे में तो इसके अंदर ह हम एक कुछ-कुछ options देखने को मिलते हैं जो कि हमारे काम के नहीं है जैसे कि user id हो गया app file storage हो गया sign out from google drive अगर आप लोगों को ने मिलते हैं जैसे कि remove add banner, color theme features, smart engine features, tiny keyboard features, premium all features मतलब कि अगर आप लोग इसमें से किसी selective features को buy करना चाते हैं तो वो individually आप लोग उसको buy कर सकते हैं और अगर आप लोगों को premium यानि कि all features को buy करना है तो फिर आप लोग नीचे बाले option पर click करके यहाँ से play store पर जाकर आप लोग इन इनके features को buy कर सकते हैं अब बात करते हैं last but not least help features के बारे में तो help के अंदर अगर हम लोग जाएंगे तो यहाँ पर आप लोगों को कुछ features देखने को मिलते हैं जैसे कि onboarding, application blog, privacy policy, troubleshooting, post feedback आप लोग यहाँ से इनके कुछ options हैं इससे regarding अगर आप लोगों को help चाहिए तो फिर आप यहाँ से इस option पर जाकर click करके आप लोग इनसे help ले सकते हैं तो I hope कि आप लोगों को इस application को use करना समझ में आ गया होगा कि आप लोग इस application को कैसे use करेंगे और अगर फिर भी आप लोगों का कोई सा भी doubt रहे गया है तो आप लोग मुझे comment में ज़रूर बताना या फ सही कमाल की वीडियो में तब तक के लिए good bye